Hello everyone, class third, semester 2, chapter number 4, page number 36. The name of the chapter is How Does It Grow? यहाँ पर देखिए dear students, starter kit. Look at these plants. Dear students, यहाँ पर पिक्चर में कुछ पौधे हैं, है ना, उन्हें देखिए। Can you name them? Dear students, क्या आप इनके नाम बता सकते हैं? What do you know about them? Dear students, आप इनके बारे में क्या जानते हैं? Discuss with your partner. Dear students, अपने दोस्तों के साथ डिस्कस कीजिए। चलो हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए डियर स्टूडेंट्स, ये क्या है? शुगर केन है, है ना, गन्ना है। ये क्या है? कॉटन प्लांट है, है ना। कॉटन प्लांट से क्या मिलता है? कॉटन मिलता है, है ना। नेक्स्ट पिक्चर देखिए, ये क्या है? वीट, गेहूं है, है ना, गेहूं की खेत है। ओके, ये देखिए डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोग चावल खाते हैं, है ना। चावल कहाँ से आता है? यहाँ से आता है। इसे कहते हैं पैडी, धान कहते हैं। ओके, नेक्स्ट पिक्चर देखिए डियर स्टूडेंट्स, ये क्या है? आप सभी को पता है ये मेज है, मेज यानी मक्का। Okay, let's read the lesson. Let's begin. Rice, maize and wheat are the most important part of our food. Dear students, चावल, मक्का और गेहूं हमारे भोजन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है, है ना। हम लोग राइस खाते हैं, मेज खाते हैं और क्या खाते हैं? Wheat. We call them cereals. Dear students, हम उन्हें क्या कहते हैं? अनाज कहते हैं। सीरियल्स यानी अनाज। They are the seeds of different plants. Dear students, हम उन्हें अनाज कहते हैं। They are the seeds of different plants. Dear students, वे विभिन्न पौधे के बीज हैं। These plants belong to the grass family. Dear students, जो भी हम लोग खाते हैं जैसे राइस, मेज, वीट, है ना, चावल, गेहूं, ये जो पौधे होते हैं, इनके जो पौधे हैं ये घास परिवार के हैं।
We use cereals to feed our farm animals also. Dear students, farm animals मतलब जो भी हम घर में पालते हैं वो एनिमल्स को फार्म एनिमल्स कहते हैं, जैसे काउस, शीप, पिग्स, बफालोस, ये सारे फार्म एनिमल्स हैं। ओके, वाइल्ड एनिमल्स मतलब लायन, जो जंगल में रहते हैं उसे वाइल्ड एनिमल्स कहा जाता है, जैसे लायन, टाइगर, है ना, फॉक्स, ये सारे वाइल्ड एनिमल्स जो घर में हम लोग पालते हैं उसे फार्म एनिमल्स कहते हैं। ओके, उन्हें भी हम क्या खिलाते हैं? अनाज खिलाते हैं, है ना। Now let's see how we grow these plants, dear students. अब देखते हैं कि हम इन्हें कैसे उगाते हैं। ओके, कैसे उगाया जाता है, कैसे हार्वेस्टिंग किया जाता है, चलो हम पढ़ते हैं। Okay, how does rice grow dear students? चावल कैसे उगाया जाता है, क्या आपको पता है? चावल कहाँ से मिलता है हमें? नहीं, चलो हम पढ़ते हैं। Okay, rice is planted in big fields. We call these fields paddies और राइस पैडीज। डियर स्टूडेंट्स, चावल बहुत बड़ा बड़ा खेत में लगाया जाता है। We call these fields paddies और राइस पैडीज। डियर स्टूडेंट्स, ये जो खेत है इसे क्या कहा जाता है? धान कहा जाता है, धान का खेती कहा जाता है। धान से हमें चावल मिलता है। Okay, they are flooded with water. When the plants are young they look bright green. Dear students, धान के खेती में बहुत सारे पानी की ज़रूरत होता है। देखिए पिक्चर में, है ना, यहाँ पर पानी बहुत होना चाहिए। When the plants are young they look bright green. Dear students, जब ये यंग हो जाते हैं, ये पौधे बड़े हो जाते हैं तो कैसे दिखाई देते हैं? ब्राइट ग्रीन दिखाई देते हैं। Okay, but when they are ready to harvest they turn golden brown. Dear students, जब धान पक जाता है, पैडी पक जाता है तो इसका कलर कैसे दिखाई देता है? गोल्डन ब्राउन दिखाई देता है। हार्वेस्ट यानी कटाई, कटाई का समय आ गया, इसका कलर चेंज हो गया, ब्राउन कलर यानी कटाई का समय आ गया। Okay, the tips of the plants have rice kernels. It is these kernels that we eat. Dear students, जो राइस खाते हैं हम लोग, चावल खाते हैं, ये कहाँ से मिलता है? धान से। यहाँ पर देखिए पिक्चर में हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, है ना। सेकंड वाला पिक्चर में देखिए, जो हम खाते हैं, चावल खाते हैं, वो कहाँ से मिलता है? धान से मिलता है, है ना, पैडी से मिलता है। ओके, जो धान का जो इनर पार्ट है उसे क्या कहा जाता है? राइस कर्नल्स कहते हैं। ओके, यहाँ पर पिक्चर में देखिए, यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स देखिए, ये जो पिक्चर है, फर्स्ट पिक्चर में क्या है? धान है, पैडी है, ब्राउन कलर का है, है ना। फिर सेकंड पिक्चर में देखिए, ये है राइस कर्नल्स, जिसे चावल, फिर हम इसे क्या करते हैं? बॉईल करते हैं और खाते हैं, है ना। यस और no? Yes. People in South India eat rice for every meal. Dear students, दक्षिण भारत में लोग ज़्यादातर चावल खाना पसंद करते हैं। वे ब्रेकफास्ट में भी चावल खाते हैं, लंच में भी और डिनर में भी चावल खाना पसंद करते हैं। Okay, Sam and his family live in Chennai. Dear students, यहाँ पर पिक्चर में देखिए, सैम और उसके फैमिली चेन्नई में रहते हैं। They eat rice for breakfast. Way breakfast में क्या खाते हैं? चावल खाते हैं। They eat rice for lunch. Lunch में भी चावल खाते हैं। They eat rice for dinner. Dear students, way dinner में भी चावल खाते हैं। We can make from rice many things to eat. Dear students, हम चावल से कई सारी चीज़ें बना सकते हैं। Can you name a few? Dear students, चावल से बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। Can you name a few? कुछ नाम बता सकते हैं क्या क्या बन सकता है? चावल खाते हैं, है ना, चावल से और क्या बनाते हैं? बिरयानी बनाते हैं और क्या बनाते हैं? Idli, dosa. Okay, how does maize grow? Dear students, maize यानी मक्का, मक्का का खेती कैसे किया जाता है, आइए जानते हैं। Maize is known an important part of our food. Dear students, मक्का हमारे भोजन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है, इम्पोर्टेंट है, है ना। We also call it corn. Dear students, हम इसे क्या कहते हैं? कॉर्न कहते हैं। We grow it in big fields. यहाँ पर पिक्चर में देखिए डियर स्टूडेंट्स, बहुत बड़ा बड़ा फील्ड्स होते हैं, खेत होते हैं, जहाँ पर हम मक्का उगाते हैं। Farmers grow the plants in rows. First picture में देखिए डियर स्टूडेंट्स, फार्मर्स क्या करते हैं? रो में लगाते हैं। देखिए रो में लगाया हुआ है कि नहीं? यस।
Little ditches are made between the rows. Dear students, रो के बीच में क्या किया जाता है? गड्ढा या कैनाल बनाया जाता है ताकि यहाँ पर पानी वाटरिंग किया जा सकता है। Farmers grow the plants in rows. Little ditches are made between the rows. Water is pumped into the ditches to reach every plant. Dear students, यहाँ पर गड्ढा किया जाता है, कैनाल किया जाता है बीच में, रो के बीच में, ताकि सभी प्लांट्स के पास पानी पहुँच सके। As the plant grow, cobs begin to appear on the stalks. Dear students, जैसे ही प्लांट्स बड़े हो जाते हैं वैसे ही हमें क्या दिखाई देता है? कॉर्न दिखाई देता है, है ना। One or more than one cob can grow on each stalk. Dear students, एक पौधे में एक या एक से ज़्यादा भी क्या दिखाई देगा? कॉब दिखाई देगा, है ना, मक्का दिखाई देगा। यहाँ पर पिक्चर में देखिए, यस और नो? यस। यहाँ पर देखिए डियर स्टूडेंट्स, बहुत बड़ा सा मक्का का खेत है, कैसे रोस में लगाया हुआ है और बीच में क्या है? गड्ढा है, है ना, जो कैनाल जैसे दिखाई दे रहा है। वहाँ पर क्या क्या जाता है? वाटरिंग किया जाता है। Okay, when the cobs are ripe they have on them lovely rows of yellow grains. Dear students, जब ये बड़े हो जाते हैं, पक जाते हैं, राइप यानी पक जाना, जब पक जाता है तब कैसे दिखाई देता है? येलो कलर दिखाई देता है, है ना। We can use these grains for our food. इसे हम खाते हैं। We can grind them into flour to make chapatis. These chapatis are very tasty. Dear students, ये जो मक्का है जब ये येलो कलर हो जाता है तब हम क्या करते हैं, इसको लेकर आते हैं और क्या करते हैं, इसे हम लोग ग्राइंड करते हैं। ग्राइंड करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, चपातीस बनाते हैं, है ना। ये बहुत टेस्टी लगता है। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर पिक्चर में देखिए, ये है मक्की की रोटी, है ना, ये बहुत टेस्टी लगता है। Okay, people in Punjab, Haryana and Himachal eat makki ki roti with great relish. They also love to eat roasted corn on the cob. Have you ever tasted it? Dear students, Punjab, Haryana, Himachal Pradesh के लोग मक्की की रोटी खाना बहुत पसंद करते हैं। उनकी फेवरेट फूड क्या है? मक्की की रोटी। Okay, आप लोग भी खाए होंगे, है ना, रोस्टेड कॉर्न खाए होंगे, है ना। देखिए पिक्चर में रोस्टेड कॉर्न, और क्या उबाल कर भी खा सकते हैं, है ना। आप सभी लोग खाए होंगे, यह बहुत टेस्टी लगता है, है ना। Have you ever tasted it? कभी आपने इसे खाया है? आप सभी लोग खाए होंगे, है ना। Yes. How does wheat grow? Dear students, आप सभी को पता है व्हीट यानी गेहूं, गेहूं कैसे उगाया जाता है, आइए हम जानते हैं। Wheat is planted in a big fields. Dear students, गेहूं कभी बहुत बड़े खेत में उगाया जाता है। Farmers in India depend on rains to water their wheat crop. Dear students, Bharat में किसान बारिश का इंतजार करते हैं, है ना, क्योंकि उन्हें पानी चाहिए खेती करने के लिए। When there, when there are no rains, they have to irrigate their fields with water from wells and canals. Dear students, जब बारिश नहीं आती है तो किसान क्या करते हैं? कैनल से, बोरिंग से, बोरवेल से या कुएं से पानी लाकर वे खेती करते हैं। The wheat plant has a thin stalk. Grains of wheat grow in a head at the end of the stalk. We call it the ear also. Dear students, अब सभी लोग गेहूं की खेत देखा है, है ना। गेहूं के जो पौधे होते हैं बहुत पतले होते हैं, लेकिन जो ऊपरी भाग में एक हिस्सा रहता है, देखिए यहाँ पर पिक्चर में, यहाँ पर बहुत सारे अनाज होते हैं। Okay, when the plants are young they are green in colour. Dear students, जब ये छोटे होते हैं ये कैसे दिखाई देते हैं? ग्रीन कलर की होते हैं। They look very lovely when they sway in the breeze. Dear students, जब हवा बहती है तब ये देखने के लिए बहुत अच्छा लगता है, है ना, सुंदर दिखाई देते हैं। When the plants are ripe they turn golden brown. Dear students, अब सभी लोग गेहूं के खेत देखा है, है ना। जब ये यंग होता है तब कैसे दिखाई देता है? ग्रीन, और जब पक जाता है तो कैसे दिखाई देता है? ब्राउन दिखाई देता है। Okay, we can make many things from wheat. Families in the north of India eat wheat for almost all their meals. Dear students, north India में ज़्यादातर लोग क्या खाते हैं? रोटी खाते हैं, गेहूं की रोटी खाते हैं। वे बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं। We can make many things from wheat. हम बहुत सारी चीज़ें व्हीट से बना सकते हैं। Okay, okay dear students, thank you.